Arvind Ghosh का जन्म 15 अगस्त अठारह निधन 5 दिसंबर 1950। उपलब्धियाँ स्वतंत्रता सेनानी, कवि, प्रकांड विद्वान, योगी और महान दार्शनिक। Arvind Ghosh एक बहुमुखी प्रतिभा के धनी व्यक्ति थे। वह एक स्वतंत्रता सेनानी, कवि, प्रकांड विद्वान, योगी और महान दार्शनिक थे। उन्होंने अपना जीवन भारत को आज़ादी दिलाने और पृथ्वी पर जीवन के विकास की दिशा में समर्पित कर दिया। अरविंद के पिता का नाम के डी घोष और माता का नाम स्वयंलता था। Arvind Ghosh एक प्रभावशाली वंश से संबंध रखते थे। राजनारायण बोस बंगाली साहित्य के एक जाने माने नेता श्री अरविंद के नाना थे। Arvind Ghosh न केवल आध्यात्मिक प्रकृति के धनी थे, बल्कि उनकी उच्च साहित्यिक क्षमता उनकी माँ की शैली की थी। उनके पिता एक डॉक्टर थे। जब Arvind Ghosh पाँच साल के थे, उन्हें दार्जिलिंग के लोरेटो कॉन्वेंट स्कूल में भेज दिया गया। दो साल के बाद अठारह में Arvind Ghosh को उनके भाई के साथ उच्च शिक्षा के लिए इंग्लैंड भेज दिया गया। अरविंद ने अपनी पढ़ाई लंदन के सेंट पॉल से पूरी की। वर्ष 1890 में 18 साल की उम्र में अरविंद को कैम्ब्रिज में प्रवेश मिल गया। यहाँ पर उन्होंने स्वयं को यूरोपीय क्लासिक्स के एक छात्र के रूप में प्रतिष्ठित किया। अपने पिता की इच्छा का पालन करने के लिए उन्होंने कैम्ब्रिज में रहते हुए आईसीएस के लिए आवेदन भी दिया। उन्होंने 1890 में पूरे विश्वास के साथ भारतीय सिविल सेवा परीक्षा उत्तीर्ण की। हालाँकि वह घुड़सवारी के एक आवश्यक इम्तिहान में खरे उतरने में विफल रहे और इसीलिए उन्हें भारत सरकार की सिविल सेवा में प्रवेश की अनुमति नहीं मिली। वर्ष अठारह सौ तिरानवे में Arvind Ghosh भारत वापस लौट आए और बड़ौदा के एक राजकीय विद्यालय में उप प्रधानाचार्य बन गए। उन्हें 750 रुपये वेतन दिया गया। उन्हें बड़ौदा के महाराजा द्वारा बहुत सम्मान मिला। Arvind Ghosh को ग्रीक और लैटिन भाषाओं में निपुणता प्राप्त थी। अठारह सौ तिरानवे से 1906 तक उन्होंने संस्कृत, बंगाली साहित्य, दर्शन शास्त्र और राजनीति विज्ञान का विस्तृत रूप से अध्ययन किया। 1906 में बंगाल के विभाजन के बाद उन्होंने अपनी नौकरी से इस्तीफा दे दिया और 150 रुपये के वेतन पर बंगाल नेशनल कॉलेज में शामिल हो गए।
इसके बाद वो क्रांतिकारी आंदोलन में तेज़ी से सक्रिय हो गए। Arvind Ghosh ने 1908 से भारत के स्वतंत्रता संग्राम में एक प्रमुख भूमिका निभाई। Arvind Ghosh भारत की राजनीति को जागृति करने वाले मार्गदर्शकों में से एक थे। उन्होंने अंग्रेज़ी दैनिक वंदे मातरम पत्रिका का प्रकाशन किया और निर्भीक होकर तीक्ष्ण संपादकीय लेख लिखे। उन्होंने ब्रिटिश शासन, ब्रिटिश न्यायालय और सभी ब्रिटिश चीज़ों के बहिष्कार का खुला समर्थन किया। उन्होंने लोगों से सत्याग्रह के लिए तैयार रहने के लिए कहा। प्रसिद्ध अलीपुर बम केस Arvind Ghosh के जीवन में एक महत्वपूर्ण मोड़ साबित हुआ। एक वर्ष के लिए अरविंद अलीपुर सेंट्रल जेल के एकांत कारावास में एक विचाराधीन कैदी रहे। वह अलीपुर जेल की एक गंदे सेल में थे जब उन्होंने अपने भविष्य के जीवन का सपना देखा, जहां भगवान ने उन्हें एक दिव्य मिशन पर जाने का आदेश दिया। उन्होंने कैद की इस अवधि का उपयोग गीता की शिक्षाओं का गहन अध्ययन और अभ्यास के लिए किया। चितरंजन दास ने श्री अरविंद का बचाव किया और एक यादगार सुनवाई के बाद उन्हें बरी कर दिया गया। अपने कारावास के दौरान Arvind Ghosh ने योग और ध्यान में अपनी रुचि को विकसित किया। अपनी रिहाई के बाद उन्होंने प्राणायाम और ध्यान का अभ्यास शुरू कर दिया। 1910 में श्री Arvind Ghosh कलकत्ता छोड़ पांडिचेरी में बस गए। पांडिचेरी में वह अपने एक दोस्त के घर पर रुके। शुरुआत में वह अपने चार से पांच साथियों के साथ रहे, फिर धीरे धीरे सदस्यों की संख्या में वृद्धि हुई और एक आश्रम की स्थापना हुई। पांडिचेरी में चार साल तक योग पर अपना ध्यान केंद्रित करने के बाद वर्ष 1914 में श्री अरविंद ने आर्य नामक दार्शनिक मासिक पत्रिका का शुभारंभ किया। अगले साढ़े छह सालों तक यह उनकी सबसे महत्वपूर्ण रचनाओं में से ज़्यादातर के लिए एक माध्यम बन गया, जो कि एक धारावाहिक के रूप में आई। इनमें गीता का वर्णन, वेदों का रहस्य, Upanishad, the Renaissance in India, war and self determination, the human cycle, the ideal of human unity और द फ्यूचर पोएट्री शामिल थी। 1926 में श्री अरविंद सार्वजनिक जीवन से सेवानिवृत्त हो गए। श्री अरविंद के दर्शन शास्त्र तथ्य, अनुभव, व्यक्तिगत आभास और एक दृष्टिया ऋषि की दृष्टि होने पर आधारित है। अरविंदों की आध्यात्मिकता अभिन्नताओं के कारण एकजुट थी। श्री अरविंद का लक्ष्य केवल किसी व्यक्ति को उन बेड़ियों से जो उन्हें जकड़े हुए थी और इसके एहसास से मुक्त करना नहीं था, बल्कि दुनिया में परमात्मा की इच्छा को संपन्न करना, एक आध्यात्मिक परिवर्तन लागू करना और मानसिक, मार्मिक, भौतिक जगत और मानव जीवन में दिव्य शक्ति और दिव्य आत्मा को लाना था। श्री अरविंद का देहांत 5 दिसंबर 1950 को पांडिचेरी में 78 वर्ष की आयु में हो गया। धन्यवाद। जय हिंद, जय।